UTTARAKHAND हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को एक साल के भीतर प्रदेश में राजस्व पुलिस व्यवस्था को पूरी तरह खत्म कर रेगुलर पुलिस व्यवस्था लागू करने के निर्देश दिए हैं। आपको बता दें, मामले की सुनवाई के बाद मुख्य न्यायाधीश ऋतु बाहरी और न्यायमूर्ति राकेश थपलियाल की खंडपीठ ने जनहित याचिका को निस्तारित करते हुए रिपोर्ट कोर्ट में पेश करने को कहा है। इस दौरान राज्य सरकार की ओर से कोर्ट को बताया गया कि कई क्षेत्रों में रेगुलर पुलिस की व्यवस्था कर दी गई है, साथ ही बचे हुए क्षेत्रों में भी रेगुलर पुलिस व्यवस्था लागू करने के लिए सरकार पूरी कोशिश कर रही है। बता दें, मंगलवार को हाईकोर्ट ने राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था समाप्त करने को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की। साल 2004 में सुप्रीम कोर्ट ने भी नवीन चंद्र बनाम राज्य सरकार केस में इस व्यवस्था को समाप्त करने की जरूरत समझी थी। इसमें कहा गया कि राजस्व पुलिस को सिविल पुलिस की भांति ट्रेनिंग नहीं दी जाती। राजस्व पुलिस के पास आधुनिक साधन, कंप्यूटर, डीएनए, रक्त परीक्षण, फॉरेंसिक फिंगरप्रिंट जांच जैसी मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध नहीं होती। इन सुविधाओं के अभाव में अपराध की समीक्षा करने में परेशानियां आती हैं। कोर्ट ने भी ये कहा था कि राज्य में एक समान कानून व्यवस्था सभी नागरिकों के लिए होनी चाहिए। उच्च न्यायालय ने इस संबंध में सरकार को 2018 में कई दिशा निर्देश भी दिए थे, लेकिन उन आदेशों का पालन सरकार ने नहीं किया। बता दें, इस मामले में देहरादून की समाधान संस्था की ओर से जनहित याचिका दायर की गई। इस जनहित याचिका में कोर्ट से अनुरोध किया गया कि पूर्व में दिए गए आदेशों का अनुपालन राज्य सरकार से सुनिश्चित करवाया जाए।